मेष राशि यानी कि अगर हम एरीज की बात करते हैं तो दीपावली का त्योहार आपके लिए कुछ उतार चढ़ाव लेके आ सकता है। जहां मेष राशि के जातकों का अपनी सेहत पे पूरा ध्यान रखना है, कहीं पे भी अनगैली नहीं करनी है, वहीं पे इस दीपावली पर अच्छा काम, बिजनेस में बढ़ोतरी और प्रमोशन भी नजर आ रही है। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पे बनी रहेगी। अगर आप जॉब करते हैं तो आपके बॉस जो है आपके कार्य क्षेत्र में आपसे बहुत प्रसन्न होंगे और आपसे खुश रहेंगे। बीती हुई बातों को लेके रिश्तों में कुछ तनाव या उतार चढ़ाव आ सकता है, तो थोड़ा सा सावधान आपने रहना है। मेष राशि वालों के लिए उपाय ये है कि इन्होंने तुलसी या बैम्बू का पौधा लाना है और उसे जरूर लगाना लगाना है अपने घर के अंदर। और साथ ही साथ रोली, लाल चंदन और लाल पुष्प यानी रेड फ्लावर्स एक रेड क्लॉथ में बांध के अपने घर में पूजा के समय पूजा की विधि में रखने हैं और उसके बाद अगले दिन उसको कपड़े को बांध के तिजोरी में रख लें। टॉरियंस के लिए ये Diwali काफी शुभ रहने वाली है। वृषभ राशि यानी टॉरियंस के लिए ये दीपावली धन से जुड़ी, पैसे से जुड़ी सारी खुशखबरी, बहुत सारी खुशखबरी रहेगी। अगर कहीं पैसा रुका हुआ है तो वो भी वापस आ जाएगा और साथ ही साथ आय के साधन यानी कि इनकम सोर्सेज इंक्रीज होंगे, बढ़ेंगे। तो ये जो दीपावली है आपके लिए शुभ संकेत लेके आ रही है। नई गाड़ी, नया घर या रेनोवेशन भी अगर आप कराने का सोच रहे हैं तो ये दीपावली काफी शुभ रहेगी। साथ ही साथ कोर्ट केस अगर कोई चल रहा है तो वहां पे भी आपको सक्सेस मिलेगी, यानी कि डिसीजन आपके फेवर में होगा। उपाय के तौर पे टॉरेंस को ये उपाय करना है दीपावली के दिन कि जो लक्ष्मी पूजन का समय है उस समय सरसों के तेल का दान करें और साथ ही साथ हाथी का जोड़ा भी घर पे लाएं और उसको अपने घर की दक्षिण यानी साउथ डायरेक्शन में रखें। एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि, एक्वेरियंस को इस समय अपना मानसिक संतुलन बनाए रखना है। ये समय काफी उनका ध्यान देने का है क्योंकि कोई भी काम अगर वो सोचे समझे बिना करते हैं उसका दुष्परिणाम उनको आ सकता है। मेंटल बैलेंस या गुस्से की वजह से, मेंटल इम्बैलेंस या गुस्से की वजह से रिश्तों में भी तनाव आ सकता है और इससे परिवार के कई लोगों को परेशानी हो सकती है। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है कि शांत रहें, कूल रहें, त्योहार को एंजॉय करें और सभी के साथ बनाए रखें। उपाय के तौर पे आपने सात जोड़े अगरबत्ती के पैकेट के लेने हैं और उसको पूजन के समय Diwali की वहां पे रख देना है। अगले दिन से इसको अपने कार्य क्षेत्र में प्रयोग करें, आपको काफी लाभ मिलेगा।
कैंसेरियंस यानी कि कर्क राशि, कैंसेरियंस के लिए ये दीपावली एक अच्छी खबर यानी कि खुशखबरी लेके आएगी। बहुत सारी खुशियां आपके जीवन में आएंगी इस दीपावली और बहुत सारा धन का लाभ भी होगा। वर्क प्लेस पे, वर्क फ्रंट पे हो सकता है कि वर्कलोड ज्यादा हो, कहीं ना कहीं वर्क से रिलेटेड सिचुएशंस थोड़ी सी टफ हो, बट उससे घबराना नहीं है, क्योंकि यही जब आपका हार्डवर्क है ये आपको सम्मान और ऐश्वर्य यानी कि प्रमोशन एंड राइज भी दिलाएगा। तो काम में अपना दिल लगाएं। साथ ही साथ उपाय के तौर पे सात सफेद घोड़ों का चित्र यानी कि पेंटिंग अपने घर की नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में लगाएं। इससे इनकम के सोर्सेज आपके लिए इंक्रीज होंगे और आप मल्टीपल जगह से अर्न कर पाएंगे। साथ ही दूध, दही या चीनी का दान करना इस दिन शुभ रहेगा। सिंह राशि यानी कि लियोज, सिंह राशि यानी लियोज के लिए ये दीपावली बैलेंस के साथ साथ खुशियां, बैलेंस एंड हार्मनी दोनों लेके आ रही है आपके जीवन में। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पे बनी रहेगी और मनी के सोर्सेज इंक्रीज होंगे। साथ ही साथ आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है। अगर परिवार में, रिश्तेदारों में कुछ मनमुटाव है तो वो भी इस दीपावली दूर हो जाएंगे और साथ ही कोई एक अच्छी नई शुरुआत आपके जीवन में जरूर होगी। उपाय के तौर पे आपने सुबह एक गन्ना लेके आना है और उसको पूजा के स्थान पर रख देना है। शाम को पूजा करने के बाद इस गन्ने को आपने वहीं रहने देना है और नेक्स्ट डे मॉर्निंग आपने इसको जल प्रवाह कर देना है। कन्या राशि यानी कि वर्गो, कन्या राशि वालों के लिए ये समय काफी शुभ रहेगा। दीपावली के समय जितनी भी कठिनाइयां आपके जीवन में चल रही हैं वो खत्म यानी कि समाप्त हो जाएंगी। न्यू बिगनिंग्स का टाइम रहेगा, न्यू बिगनिंग्स होंगी और साथ ही साथ वो आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी भी लेके आएंगी। जो भी पैसे से जुड़े ट्रांजैक्शंस है उसका आपने ध्यान रखना है, क्योंकि पैसे का खर्चा बढ़ेगा, धन का खर्चा बढ़ेगा, बट साथ ही साथ गुड न्यूज ये है कि आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। तो इसीलिए जैसे जैसे एक्सपेंडिचर होगा वैसे वैसे इनकम भी होगी, तो थोड़ा सा सेविंग्स पे ध्यान आपने जरूर देना है। उपाय के तौर पे दिवाली के दिन बेसन के लड्डू, गुड़ या गेहूं का दान करना शुभ रहेगा। तुला राशि वाले यानी कि लिब्रास, आपके लिए भी ये दीपावली जो है सेहत को लेके कहीं ना कहीं आपको चेतावनी और सावधानी दोनों ही बरतने को बता रही है। सेहत जो है, हेल्थ इश्यूज आ सकते हैं, तो हेल्थ को लेके आपको केयरफुल रहना है। साथ ही वर्क प्लेस पे आपको प्रमोशन भी मिलेगी और साथ ही साथ सैलरी बढ़ने के भी चांसेस हैं, तो वर्क फ्रंट काफी अच्छा रहेगा, सक्सेसफुल रहेगा। माँ लक्ष्मी की कृपा तो आप पे बने ही रहेगी, बट इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि आपके जो पुराने रिश्ते हैं आपको उनको भी बैलेंस करना है, जहां पे नए रिश्ते आपके जीवन में जुड़ने वाले हैं।
उपाय के तौर पे आपने कमल गट्टे की माला माँ लक्ष्मी को अर्पित करनी है पूजन के समय। अगले दिन सुबह उसको लाल कपड़े में लपेट के अपनी तिजोरी में रख लें। वृश्चिक राशि यानी कि स्कॉर्पियंस, ये दीपावली आपको अपने खान पान और सेहत का खास ध्यान रखना है। कुछ भी खाने से पहले आप थोड़ा सा सावधानी बरतें, कोशिश करें कि बाहर का खाना या सेवन थोड़ा सा कम करें। पैसे से जुड़ी परेशानियां आपकी दूर होंगी और साथ ही साथ रिश्तों में भी सुधार होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पे बनी रहेगी अगर आप करेंगे ये अचूक उपाय। आपने एक आंवला लेके आना है और इस पे लाल चंदन से स्वास्तिक बना के इसको पूजा के स्थान पे Diwali पूजन के समय रख देना है। साथ ही जब पूजन करें तो यह आंवला वहीं पर रहे और अगले दिन सुबह इसको आपको लाल कपड़े में लपेट के अपने तिजोरी में रख लेना है। धनु राशि यानी कि सैजिटेरियस, धनु राशि वालों के लिए कार्य क्षेत्र में अगर कुछ बदलाव लाना चाहते हैं, जॉब चेंज करना चाहते हैं, रीलोकेट करना चाहते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पे मूव करना चाहते हैं, तो ये समय आपके लिए काफी शुभ रहेगा। मूवमेंट का समय नजर आ रहा है और इससे आपको काफी लाभ भी होगा। साथ ही साथ खर्चा बढ़ सकता है, तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है कि आपने फजूल खर्ची नहीं करनी है। पैसे को सावधानी से आपने इस्तेमाल करना है। किसी से भी आपको उधार लेने से इस समय बचना है। उपाय के तौर पे रात को सात साबुत सुपारी, काली हल्दी और पांच कौड़ी ये आपको पूजा के स्थान पे आपने रखनी है और सुबह उठकर इसको चांदी की कटोरी में डाल के अपनी तिजोरी में रख लें। मकर राशि यानी कि कैप्रिकॉन, मकर राशि वालों के लिए ये दीपावली काफी शुभ होने वाली है। परिवार का साथ तो आपको मिलेगा ही, साथ ही साथ पैसों का, धन का भी लाभ होगा। रुके हुए पैसे वापस आ जाएंगे और यदि आपकी कोई मनोकामना है, आप कोई कोई विश है, कोई चीज आप तहे दिल से चाहते हैं, तो ये समय आपकी मनोकामना भी पूरी होगी अगर आप सच्चे दिल से उस चीज के बारे में सोचते हैं या उसके लिए आप कोई प्रयास करते हैं। उपाय के तौर पे काले चने या काले तिल आप दीपावली के दिन दान करेंगे तो काफी शुभ होगा। एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि, एक्वेरियंस को इस समय अपना मानसिक संतुलन बनाए रखना है। ये समय काफी उनका ध्यान देने का है क्योंकि कोई भी काम अगर वो सोचे समझे बिना करते हैं उसका दुष्परिणाम उनको आ सकता है। मेंटल बैलेंस या गुस्से की वजह से, मेंटल इम्बैलेंस या गुस्से की वजह से रिश्तों में भी तनाव आ सकता है और इससे परिवार के कई लोगों को परेशानी हो सकती है। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है कि शांत रहें, कूल रहें, त्योहार को एंजॉय करें और सभी के साथ बनाए रखें। उपाय के तौर पे आपने सात जोड़े अगरबत्ती के पैकेट के लेने हैं और उसको पूजन के समय Diwali की वहां पे रख देना है। अगले दिन से इसको अपने कार्य क्षेत्र में प्रयोग करें, आपको काफी लाभ मिलेगा।
मीन राशि यानी कि पाइसियंस, मीन राशि की अगर बात करें तो दीपावली काफी शुभ संकेत दे रही है और खुशियां लेके आ रही है। काम में, कार्यस्थल पे आपको अपने बॉस का साथ मिलेगा, प्रमोशन भी मिलेगा और अगर आप अपने पैसे बढ़ाने की यानी इंक्रीमेंट की बात करना चाहते हैं तब भी आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। आपके बॉस जो है आपकी बात को सुनेंगे। साथ ही साथ परिवार के लोग आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे, बट एक चीज से आपको सावधान रहना है कि आपके हस्बैंड या वाइफ में मन मुटाव या तनाव कुछ बीती बातों को लेके बढ़ सकता है, तो करें ये छोटा सा उपाय। लाल चंदन या लाल कपड़े अगर आप किसी कन्या को दान में देते हैं तो आपके लिए काफी शुभ रहेगा।